हे गाइस, तो स्वागत है आपका Captain B2 के चैनल में, जहां आज हम बात करने वाले हैं spiderman no way home के बारे में। एंड मैं पहले ही क्लियर कर दूं कि मैं इस वीडियो में सिर्फ ये नहीं बोलने वाला कि स्पाइडरमैन हमें ब्लैक सूट में दिखने वाला है जिससे वो मैजिकल वेब शूट करेगा, प्लस इस मूवी में उसके साथ डॉक्टर स्ट्रेंज भी होंगे जो कि एक्सपेक्टेड है और मोस्टली लोग जानते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि स्पाइडी ने ऐसा कौन सा क्रैश कोर्स किया जिसके वजह से वो तुरंत मैजिक में महारत हासिल कर लिया, या फिर एटलीस्ट इतना काबिल हो गया कि वो मैजिकल वेब शूट कर पा रहा है। एंड इस मैजिकल वेबिंग को यूज करने के पीछे बहुत ही तगड़ा कारण होगा, क्योंकि जो लोग मेरे वीडियोस को देखते आ रहे हैं उन्हें मालूम होगा कि स्पाइडरमैन के वेब शूटर में इतने सारे वेबिंग के वैरायटीज हैं कि वो वैरायटीज ही वेब शूटर को खुद में एक खतरनाक वेपन के कैटेगरी में डाल देता है। और अगर आप लोगों ने इस वीडियो को नहीं देखा है तो उसको जरूर चेकआउट कर लीजिएगा, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन उस पर जाने से पहले इस वीडियो का कंटेंट देखते हुए जाइएगा, क्योंकि इसमें आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो शुरुआत करते हैं एक लीक से जो कि बहुत समय पहले आई थी, जिसमें आयरन स्पाइडर सूट का एक अपग्रेडेड वर्जन दिखाया जा रहा था जिसको इंटीग्रेटेड सूट कहा गया था। लेकिन इसमें क्या इंटीग्रेट किया गया था ये हमें नहीं पता चला था। लेकिन अब जब इतने लीक्स, टॉयज और मर्चेंडाइज निकल के बाहर आ रहे हैं तो अब हमें मालूम है कि इसमें मैजिक को इंटीग्रेट किया गया था। प्लस आयरन स्पाइडर सूट ही एक लौता सा सूट है जिसमें आप स्पाइडरमैन के कलाई के ऊपर में भी एक एडवांस वेब शूटर का पार्ट देखते हो, जो कि हमें इस मैजिकल सूट में मिस्टिकल वेब शूटर में बदला हुआ दिखाया जाता है। और जहां पर मैजिक इन्वॉल्व है वहां पे तो डॉक्टर स्ट्रेंज का नाम आना तो बनता ही है, जिससे आपको ये भी अंदाजा हो गया होगा कि ये इंटीग्रेशन या फिर कहीं अपग्रेडेशन डॉक्टर स्ट्रेंज ने ही किया है स्पाइडरमैन के आयरन स्पाइडर सूट के ऊपर, जिसकी वजह से स्पाइडी का जो वेब है अब वो उसके कलाई के नीचे से नहीं बल्कि ऊपर से निकलेगा। प्लस वो मैजिकल भी होगा जो कि आप स्क्रीन में देख ही सकते हैं। वहीं बात करें कि ऐसा डॉक्टर स्ट्रेंज ने क्यों किया, तो इसका कारण बहुत ही सिंपल है, जो कि ये है कि जिस थ्रेट से ये लोग डील करने वाले हैं उसको भी मैजिक आता है। एंड क्योंकि ये स्पाइडरमैन की मूवी है तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि इस बार स्पाइडरमैन डॉक्टर स्ट्रेंज की मदद करे, ना कि डॉक्टर स्ट्रेंज स्पाइडी की। एज अगर ऐसा हुआ तो पिछले दो स्पाइडरमैन मूवी जो कि एमसीयू के अंदर बने हैं उसमें जो उसको क्रिटिसिज्म मिला है उसको मार्वल वालों ने अभी भी नहीं सुधारा। एज पहले टोनी चचा आते थे पीटर को बचाने के लिए और इस बार डॉक्टर स्ट्रेंज आए हैं। पहले पीटर बोलता था कि चचा हमारे विधायक है और इस मूवी में वो बोलेगा चचा हमारे डॉक्टर है। मैं डॉक्टर स्ट्रेंज का रोल इस मूवी के अंदर हल्के जैसा देखना चाहता हूं जैसा उसका रोल थॉर रैग्नारोक मूवी के अंदर में था, जहां पे उसके इन्वॉल्वमेंट होने के बावजूद मेन फोकस कहानी का थॉर के ऊपर ही था। सेम चीज यहां पर भी होना चाहिए। मेरे ख्याल से फर्स्ट हाफ में हमें मैट मर्डॉक एक डेयरडेविल पीटर को कोर्ट में जितने मसले हैं उससे डील करने में मदद करेगा। वहीं सेकेंड हाफ में हम पीटर को डॉक्टर स्ट्रेंज को असिस्ट करते हुए देखेंगे, जहां पर वो मल्टीवर्स को ठीक करने में लगे होंगे, जो कि वांडा या फिर ही हू रिमेन्स के किसी एक्ट के वजह से हुआ होगा। एंड मैं मजाक या फिर कोई थ्योरी ऐसे ही नहीं दे रहा, क्योंकि कॉमिक्स में ऐसा हो चुका है, जहां पे डॉक्टर स्ट्रेंज पीटर को अपने साथ मल्टीवर्सल राइड में लेकर जाते हैं, जहां पर वो फैब्रिक ऑफ रियलिटी को ठीक करने के लिए पीटर से हेल्प लेते हैं, जहां पर वो पीटर को मैजिक का क्रैश कोर्स कराने छोड़कर पीटर के वेब शूटर्स को ही अपग्रेड कर देते हैं, प्लस स्पाइडी सेंस को भी अपग्रेड करते हैं, जिसके बाद से स्पाइडी मैजिक को भी डिटेक्ट कर पा रहा था। प्लस वेब शूटर से जो वेबिंग उसके निकल रहे थे वो फैब्रिक ऑफ रियलिटी तक को ठीक कर रहे थे। इतना कम लगे तो आगे फाइट करने के लिए डॉक्टर स्ट्रेंज ने उसके वेबिंग के जगह crimson band of Cyttorak add कर दिया था, जो कि कॉमिक्स में बहुत ही ज्यादा पावरफुल थे और कभी-कभी तो जगरनॉट और हल्क जैसे कैरेक्टर को कंट्रोल में लाने के लिए डॉक्टर स्ट्रेंज यूज करते थे। वहीं अगर मूवी की बात करें तो इसी की मदद से डॉक्टर स्ट्रेंज ने इन्फिनिटी वॉर में थैनोस को यहाँ पर जकड़ा हुआ था। वैसे मैं जिस कॉमिक्स की बात कर रहा हूँ उसमें तो स्पाइडी अलग-अलग डायमेंशन में जाता है, लेकिन मे बी एमसीयू में वो अलग-अलग रियलिटी में जाए, जहां पे हमें बाकी दो र्यूमर्ड स्पाइडरमैन भी दिखे, मतलब कि टोबी मैगवायर वाला स्पाइडरमैन और एंड्रयू गारफील्ड वाला स्पाइडरमैन। हम लोगों ने अभी तक यही पॉसिबिलिटी लगाई थी कि ये दोनों स्पाइडरमैन एमसीयू के अंदर आए, लेकिन अब मुझे ऐसा लग रहा है कि हो सकता है कि अपना स्पाइडरमैन उनके रियलिटी में जाए। वैसे कुछ समय पहले Venom 2 let there be carnage का एक इमेज लीक हुआ था, जिसमें हम पढ़ सकते हैं कि कॉन्सेप्ट आर्टिस्ट ने उस आर्ट को स्पाइडरमैन वर्सेस वेनम नाम दिया था, जो कि ऐसे तो होने से रहा, बट अगर वो डॉक्टर स्ट्रेंज के साथ अलग-अलग रियलिटीज में जंप कर रहा है तो पॉसिबिलिटीज तो बनता है बॉस। इतना कम लगे तो वेनम के मॉर्बियस मूवी में होने की भी बहुत ही ज्यादा चांसेस है। मैंने ऑलरेडी इस चीज के ऊपर एक वीडियो बनाया हुआ है कि कैसे वेनम और स्पाइडरमैन का क्रॉसओवर हमें देखने को मिल सकता है, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दो मैंने ये जरूर कहा है कि स्पाइडरमैन के ओपोनेंट को इस मूवी के अंदर मैजिक आता होगा, इसीलिए डॉक्टर स्ट्रेंज यहाँ पे इन्वॉल्व है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं हुआ कि डॉक्टर स्ट्रेंज का वो विलन होगा। मे बी वो स्पाइडी का ही कोई विलन होगा जो कि कोई मैजिकल आर्टिफैक्ट यूज कर रहा है, जिसके वजह से ऐसा हो रहा है, जो कि मुझे स्पाइडरमैन शैटर्ड डायमेंशन की याद दिलाता है, जिसमें हमें चार अलग-अलग स्पाइडी देखने को मिले थे और यहाँ पे तो तीन स्पाइडी दिखने के रूमर है। उस गेम में होता यूं है कि Mysterio tablet of order and chaos को चुरा कर भागने की कोशिश करता है, लेकिन स्पाइडी आकर वहां पे पंच करता है और इसी बीच मिस्टीरियो टैबलेट को आगे कर देता है, जिसकी वजह से वो पंच टैबलेट में जा लगता है और वो टैबलेट टूट जाता है और वो टूटने के बाद चार अलग-अलग डायमेंशन में जा गिरते हैं। फिर मैडम वेब वहां पे आती है और चार डायमेंशन के स्पाइडरमैन को ये टास्क सौंपती है कि वो उन सब टुकड़ों को कलेक्ट करके इसे वापस कर दे। ऊपर से उस गेम में अल्टीमेट स्पाइडरमैन रहता है जो सिम्बायोट सूट पहना हुआ रहता है। एंड गेस what, एक और कॉमिक है जिसमें डॉक्टर स्ट्रेंज और स्पाइडी का टीम अप देखने को मिलता है, जिसमें डॉक्टर स्ट्रेंज एक साल के लिए पीटर को मैजिक सिखाते हैं, जिसमें मोस्टली डिफेंसिव स्पेल्स रहते हैं, जिसमें से एक मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा क्योंकि उसको इन्फिनिटी वार में डॉक्टर स्ट्रेंज ने यूज किया था थैनोस के अगेंस्ट, और इससे छुटकारा पाने के लिए थैनोस ने दो इन्फिनिटी स्टोन्स को एक साथ यूज किया था। हाँ हाँ, आपने सही समझा, यहाँ पर जो उसने अपने मल्टीपल इमेजेस या फिर कहीं क्लोन बना लिए थे उसकी असल में ये स्पेल इमेजेस ऑफ इकॉन है, जिसके बाद डॉक्टर स्ट्रेंज ने अपने मल्टीपल क्लोन बनाए थे। एंड सेम चीज कॉमिक्स के अंदर ये स्पाइडी भी करता है। वेल, कॉमिक्स से मुझे ये दो इंस्टेंसेस ही याद आए जहां पर डॉक्टर स्ट्रेंज स्पाइडी को मैजिक रिलेटेड ज्ञान या फिर अपग्रेड देते हैं। इसके अलावा मैंने अल्टीमेट स्पाइडरमैन की सीरीज के अंदर देखा था जहां पे डॉक्टर स्ट्रेंज ने आई ऑफ अगामोटो स्पाइडरमैन को दे दिया था, जिसके बाद से वो खुद को स्पाइडरमैन सुप्रीम बुलाता है। इसके बाद से उसकी जो वेबिंग रहती है वो भी पर्पल कलर की रहती है। प्लस अगर उसको कोई मैजिक परफॉर्म करना होता है तो वो सिर्फ उसको बोल देता है। जैसे कि उसको डॉक्टर स्ट्रेंज के पास जाना था तो वो कहता है कि आई ऑफ अगामोटो मुझे डॉक्टर स्ट्रेंज के पास ले चलो, और आई ऑफ अगामोटो उसको वहां लेके चला जाता है। वैसे कमाल की बात तो ये है कि जो इमेजेस निकल के आ रही हैं उसमें हम डॉक्टर स्ट्रेंज के गले में आई ऑफ अगामोटो भी देखते हैं, जबकि इन्फिनिटी वार के अंदर थैनोस ने इसको क्रश कर दिया था। भले ही उसने इसे फेक कहा था, लेकिन ये फेक किस लिए था? टाइम स्टोन उसमें नहीं था इसलिए, या फिर वो रेलिक ही फेक था। अब आई ऑफ अगामोटो एमसीयू में कॉमिक्स के जैसे ही पावरफुल है या फिर वो बस एक नॉर्मल रेलिक है, ये तो आने वाले समय में हमें पता चल जाएगा। आपको क्या लगता है कि डॉक्टर स्ट्रेंज पीटर को कुछ मैजिक सिखाएंगे या फिर सिर्फ उसके गैजेट्स को अपग्रेड कर देंगे, जैसा कि हम लोगों को इन इमेजेस को देखकर समझ में आ रहा है? आप अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन के जरिए बता सकते हैं, या फिर हमसे कोई डिटेल रह गया हो तो उसे भी बता सकते हैं। अगर इंफॉर्मेटिव लगा तो मैं उसे आने वाले वीडियोस में बता दूंगा ताकि और भी ज्यादा लोगों को पता चले। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, और पुराने हैं तो प्लीज चेक कि आपने बेल आइकन दबाया है या नहीं। अगर आपने दबा दिया है तो वेल एंड गुड, और अगर आपने नहीं दबाया है तो उसे दबा दे ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको जाए। इसके अलावा हमारे चैनल का एक छोटा सा मोटो है जो कि है लोगों की मदद करें, अपना ख्याल रखें एंड कीप मूविंग फॉरवर्ड का रट लगाकर आगे बढ़ते रहे। Thank you for watching this video, stay tuned.